यह आपका पार्ट 6 वीडियो एक्सेटर का पार्ट 6 वीडियो में एक्सेट 26.2 पे हैं चलिए कोशन में का रहा है कि निखित का प्रतम से धान्त से आउकल गुना क्यानी कि आउकल अज निकालना है चलिए कोशन नमर 12 देखिए दिया है सेक 2x प्लस 3 तो यहां पर हम लोग इ लिमीट हैडे ट्रेंस तुजीरो एक्सऐच गृष नमर दमस अप यहां रखते हैं पर अछ्थ यहां हुज़िए क्या हो जागा तो हो जागा इसका सेक टू एक्सद्स प्लस रिग एक्स प्लस एक्सफञिए और — f का वैलू वही हो जाएगा से एक टू एक्स प्लस थ्री और बटा में क्या है आपका एच है जिसको कॉस में बदल सकते हैं यहां पर चलिए तो कॉस में इसको चेंज करते हैं क्या हो जाएगा लिमिट एच टेंस टू जीरो एक बटा कॉस कॉस टू एक्स प्लस एच प्लस थ्री और यहां भी उसी तरह से हो जाएगा वन बई कॉस टू एक्स प्लस थ्री ठीक है और बटा में क्या है आपका एच है तो इन दोनों का एलसी हम लेते हैं लिमिट एच टेंस टू जीरो यहां एलसी हम लेंगे एलसी हम में आपका plus h plus 3 into में cos 2x plus 3 और इसके बटा में आपका h है तो वो तो रहेगा ही न यह वाला तो ऐसी रहेगा अब चले इसमें से भाग करोगे यहाँ जाके उपर 1 में into करेगा तो हो जाएगा आपका cos 2x plus 3 minus इसमें से भाग करेंगा यहाँ जाके 1 में गुना करेंगा यहाँ हो जाएगा cos 2x plus h plus 3 ठीक है चलो भई यह अब देखो क्या करते है तो उपर cos c minus cos d का formula लगाता है तो आपको बताय हुए है cos c minus cos d के लिए यहाँ पे 2 sin c plus d by 2 और sin d minus c by 2 यह भी formula होता है चलिए तो यह यह वाला तो पलट के इससे गुना हो जाएगा और उपर formula लगा रहा है लिमिट h tends to 0 क्या हो जाएगा 2 sin 2x plus 3 और प्लस में इसको इंटु कर लो 2x plus 2h plus 3 और बताय में 2 फिर इंटु sin d minus c यहनिकि इसको पहले 2x plus 2h plus 3 को पहले और minus का यह 2x minus 3 और बताय में 2 फिर और बाई में क्या हो जाएगा तो यह एच इसके साथ गुना कर जाएगा h इंटु cos 2 2 x plus h plus 3 और इंटु में cos 2x plus 3 फिर फिर चलिए अब आगे solve करते है लिमिट h tends to 0 यहाँ देखो क्या होगा 2 sin यहाँ पर देखो 4x और प्लस में 2h plus 6 by 2 और इंटु sin यहाँ देखो क्या होगा यहाँ देखो 2x से 2x कट गया 3 से 3 कट गया 2h by h 2h by 2 और बता में जो है यह आपके ऐसे ही आ जाएगा लिगी देते हैं क्या है आपका h cos 2 into h plus 3 plus 3 2 into x plus h into 3 और इंटु में cos 2x plus 3 यहाँ देखो ना यहाँ 2 से 2 कर जाएगा एक काम करते हैं इसमें भी 2 कॉमन करके इससे कर देंगे और इस 2 कॉंसेंट है तो बाहा निकाल देते हैं 2 limit h tends to 0 यहाँ पर क्या हो जाएगा तो यहाँ हो जाएगा sin 2x plus h plus 3 समें रहे ना 2 कॉमन करके कट गया अच्छा बाई में हम लोग इसको लिख लेते हैं cos 2 into x plus h plus 3 into में cos 2x plus 3 ठीक है और into limit h tends to 0 यहाँ पर बचेगा आपका sin h और यह वाला h इसके बटा में देते हैं चलो अब सीधर 0 पूट करो यहाँ पर यहाँ 0 पूट करो तो हो जाएगा आपका 2 into sin 2x plus 0 plus 3 अच्छा बाई में क्या होगा आपका तो बाई में आपका यहाँ पर जो है क्या हो जाएगा cos bracket के अंदर 2 into x plus 0 plus 3 into में cos 2x plus 3 और इसका value तो भाईया 1 हो गया चली यहाँ बच गया 2 sin 2x plus 3 और नीचे आपका जो है वो रहने देखे cos यहाँ पर क्या हो जाएगा 2x plus 3 और फिर into में है यहाँ cos 2x plus 3 तो एक cos उपर जाएगा तो क्या बन जाएगा सेक में यानि हो जाएगा 2 सेक 2x plus 3 और एक sin बचा कॉस हो जाएगा 10 में 10 2x plus 3 हमारा differentiation आगया चलते है next question पर तो रहागला 13 नम बचते है 10 x degree by 2 दिया है तो degree में है तो पहले है तो इसको radian में बदल नहाँ होता x by 2 into pi यानि के हो जागा 10 pi x by 360 यह radian में change हो गया अब देखो भाईया इसके बाद क्या करते है तो हम लोग इसको माल लेंगे fx माना fx बराबर में 10 pi x by 360 pi x by 360 अब देखिए f dash x निकालने के लिए क्या formula होगा limit h tends to 0 f x plus h माइनस में f x और बराबर में h चलिए यहाँ पर value को रखते है देखते हैं क्या होता है limit h tends to 0 यहाँ हो जागा 10 pi x बराबर में 360 और माइनस यहाँ पर x प्लस h रखेंगे ना x के जगा यहाँ पर x प्लस h समझ मैं है ना f x प्लस h के value क्या हो जाएगा x के जगा x प्लस h हो जाएगा माइनस 10 f x के value क्या होगा pi x बराबर में pi x बराबर में 360 और बराबर में आपका h समझ गे ना f x प्लस h के value रख दिये और फिर यहाँ पर f x के value रख दिये अब देखो sin cos में बदलते है limit h tends to 0 इसको लिखेंगे sin pi x प्लस h बराबर में 360 बराबर में cos pi x प्लस h बराबर में 360 minus sin pi x बराबर में 360 और बराबर में cos pi x बराबर में 360 और इसके बराबर में क्या है h है उपर LC हम लेते हैं limit h tends to 0 यहाँ पर LC हम लेंगे cos pi x प्लस h बराबर में 360 into में cos pi x बराबर 360 यही ना होगा और इनके बराबर में आपका h तो है तो h जो है वो तो रहे गए चलिए रखे इसमें इसे भाग कर गए यहाँ बराबर यहाँ जाकर उपर into करेगा तो हो जागा sin pi x प्लस h बराबर में 360 into cos pi x बराबर 360 ठीक है minus अब इसमें इसे भाग कर गए यहाँ कर जागा यहाँ जाकर उपर into करेगा तो हो जागा cos pi x प्लस h बराबर में 360 into sin pi x बराबर 360 तो उपर फॉर्मूला देखो बराबर sin a cos b minus cos a sin b तो किसका फॉर्मूला में हो गया sin a minus b करना तो limit h tends to 0 उपर हो जागा sin एक जगा यहाँ है तो इसको solve कर लेते है pi x बराबर 360 प्लस pi h बराबर 360 और minus b के यहाँ पर होगा pi x बराब 360 अच्छा h के साथ यहाँ multiply कर जाएगा तो आ जाएगा h into में cos pi x प्लस h बराबर 360 ठीक है into cos pi x बराबर 360 यहाँ और यहाँ कर जाएगा तो यहाँ पर हो जाएगा limit h tends to 0 यहाँ sin sin pi h बराबर 360 और बराबर h और फिर limit अलग से लगा लेते हैं limit h tends to 0 उपर 1 दे दो और इसको लिकी देते हैं cos pi x प्लस h बराबर 360 into cos pi x बराबर 360 ठीक है तो यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो यहाँ जो एंगल में होना चीए यह वही चीज नीचे होना चीए तो pi बटा 360 से यहाँ आपको क्या करना होगा एक बड़ डिवाइड और एक बड़ मल्टिप्लाइड डिवाइड हो गया और यहाँ पर मल्टिप्लाइड भी करना होगा तक यह बैलन्स हो जाए तो इसका वैलू 1 हो गया तो 1 into pi by 360 अच्छा इन्टू यहाँ पर आपको जीरो पूट करते हैं तो वन बाई कॉस पाई एक्स प्लस जीरो बटा 360 और इन्टू में कॉस पाई एक्स बटा 360 चलिए इसको थोड़ा सॉल्व कर देते हैं तो यहां तो भाईया वही रहेगा पाई बाई 360 और इन्टू 1 बाई यहां तो हो जाएगा कॉस पाई एक्स बटा 360 तो दो बार है तो यानि हो जाएगा कॉस एसक्वाईर पाई एक्स बटा 360 ठीक है तो यह उपर जाएगा तो यहां सेक में बदल जागा यानिकि पाई बाई 360 सेक एसक्वाईर पाई एक्स बटा 360 यह अब ही एंसर है या इसको फिर से डिगरी मेंभी बदल सकता हैuyं पाई भाई 360 पाई बदल जागा 180 बटा πाई से तो यह आपका degree में मतल जागा पाई से पाई गया यह दो बार में यहां से हमारा यह भी अंसर हो सकता है पाई बटा 360 से के स्क्वाइर x डिगरी बाई 2 ठीक है तो यह भी अंसर हो सकता है चलो अगला 15 नमबर देखो cos square x के बारे मत करना है तो यहां भी मान लेते सको fx माना fx बराबर में cos square x तो हमें f dash x नहीं काला नहीं कि क्या हो जागा उसका limit h tends to 0 fx plus h minus fx बटा h यही नहीं होता है formula चली इसमें put करते हैं limit h tends to 0 यहां पर हो जागा cos square x plus h minus में cos square x और बटा में आपका h ऐसे लिख सकता है अचा एक हम लोग formula पढ़े हुए है sin a plus b into में sin a minus b क्या है एक formula होता है cos square b minus cos square a तो देखो तो यहां cos square a यह b समझो और इसको a समझो इसके according हम लोग इसको ऐसे नहीं चेंग कर सकते हैं तो क्या जगा है लिमिट h tends to 0 sin a plus b तो यह a है यह b है यानि कि x plus x plus h और into sin a minus b तो यह a है यह b है यानि कि x minus x minus h और बटा में आपका h तो x x से यहां कट जाएगा चलिए अगले step में क्या हो जागा यहां पर तो limit h tends to 0 sin 2x plus h और into में minus का sin h हो जाएगा और बटा में आपका h तो यह अगले step में अलग-अलग limit लगाते हैं और minus बहा निकाल जाते हैं limit h tends to 0 sin 2x plus h into limit h tends to 0 sin h बटा h तो इसका तो 1 हो गया यहां 0 पूट करते हैं minus sin 2x plus 0 into में 1 तो यह minus का sin 2x आ गया यहां से इसका differentiation समझ गया है तो यह 16 नमबर देखिए दिया है cos x square का निकालना है तो बहुत ही अच्छा question है इसको देखा जाएग यहां पर भी मान लेंगे fx बराबर में cos x square f dash x निकालने के लिए formula लिख लेता है limit h tends to 0 fx plus h minus में fx और बटा में h क्या हो जाएगा limit h tends to 0 fx plus h का value हो जाएगा cos x plus h का whole square minus में cos x square और बटा में h तो यहाँ formula लगा सकते हैं a plus b का whole square और इसको तोड़ देते हैं पहले इसको limit h tends to 0 cos क्या हो जाएगा x square plus में 2h x और plus में h square minus में cos x square और बटा में h तो यहाँ लगे हैं क्या cos c minus cos d cos c minus cos d तो इसका एक और formula होता है minus 2 sin c plus d by 2 और sin c minus d by 2 अगर यहाँ minus नहीं रहता है न तो यहाँ d minus c लिखते हैं हम लोग जरूरत का नुसार करते हैं यह बड़ा बड़ा टर्म पहले हैं इसलिए मैं यह c minus d लेके चला हो limit h tends to 0 यहाँ formula लगाएंगे तो क्या हो जाएगा minus 2 minus 2 क्या हो जाएगा sin x square plus 2 hx plus h square plus x square बड़ा में 2 और फिर sin x square plus 2 hx plus h square minus का x square और बड़ा में 2 तो sin c minus d by 2 तो अब देखो और बड़ा में क्या है आपका यहाँ पे h है तो यह देखो यह और यह कट जागा चलिए अगला step देखते है यहाँ देखो limit h tends to 0 minus 2 sin क्या हो जागा है यहाँ पे 2 x square plus में 2 hx और plus में h square और बड़ा में 2 और यहाँ पे है आपका sin 2 hx और plus में h square तो एक काम करते हैं न यहाँ पे कुछ common कर लेते हैं h common हो रहा तो h common कर लो x plus h into में h into में h ठीक है और बड़ा में आपका 2 और इसके बड़ा में क्या है यहाँ पर h है ठीक है तो इस दो को नीचे लेके चले आते हैं देखते हैं क्या होता है limit h tends to 0 और इसमें अलग से limit लगा देते हैं sin 2x square plus में 2 hx plus में h square बड़ा में 2 और यहाँ माइनस यहाँ लगा दो और इस 2 को इसके डिवाइड में ले जाएगे इतना सारा काम एक साथ करते हैं ताकि हमारा step बचे sin 2x plus h into h by 2 और इसके बड़ा में h by यहाँ 2 आ जाएगा ठीक है इसके बड़ा में यहाँ लगा 2x square प्लस में 2hx प्लस में 2hx प्लस में h square बड़ा में 2 into limit h tends to 0 यहाँ पर दोको sin 2x plus में h into h by 2 और इसके बड़ा में h by 2 तो यहाँ से into करना हो वाना 2x plus h से डिवाइड कर दिये और यहाँ पर multiply भी करना our 2x plus h से समझे गे डिवाइड भी और multiply भी चलो भईया इसमें put करते हैं तो यहाँ हो जाएगा minus का sin 2x square प्लस में 2 into 0 और into में x और प्लस 0 का square और बड़ा में आपका 2 यहाँ दोखो इसका वेले तो 1 हो जाएगा और इसमें भी limit लगाएगे यहाँ पर इसके साथ तो हो जाएगा 2x plus 0 उसका भी limit निकाल लिए साथ में तो यहाँ पर minus का sin यहाँ बचेगा आपका 2x square by 2 यह सब तो 0 हो गया है 2 से 2 कट गया और into में यहाँ पर 2x अब दोखो यहाँ से आपका आजाएगा minus का 2x sin x square यहाँ से हमारा डिफ्रेंसियेशन आ गया चलो कोशन नमर 17 देखते हैं यह भी बहुत अच्छा कोशन देखो इसमें थोड़े लॉंग बन रहे हैं लेकिन हमें बहुत कुछ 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 क्रियर होने वाला है fx बरापर में दिया है sin x square plus 2 x square plus 2 यही न दिया है चलिए भईया f-x के लिए formula लगाते है क्या हो जाएगा limit h tends to 0 क्या हो जाएगा यहाँ पे formula पहले लिख लेते है fx plus h minus में fx बटा h ठीक है पहले formula ही लिख दिया limit h tends to 0 fx plus h यहनि कि हो जाएगा यहाँ पे sin x plus h का whole square और plus 2 ठीक है इसका value minus fx का value क्या होगा sin x square plus 2 x square plus 2 और बटा में h बटा में h चलिए आगे solve करते हैं तो एक काम को हो जाएगा इसका पहले यहाँ पे formula लिख दो ताकि आसानी से इसको बनाए जाएगा limit h tends to 0 sin यहाँ पे हो जाएगा x square plus में 2 hx plus में h square और plus 2 minus sin x square plus 2 और बटा में h तो यहाँ उपर जो है आपका sin c minus sin d का formula लग रहा है sin c minus sin d का चलिए तो वही लगाते है limit h tends to 0 क्या होता है 2 sin c minus d यानि कि x square plus 2 hx plus h square plus 2 minus का x square minus का 2 by 2 sin c minus d by 2 और इन 2 में cos c plus d यानि कि हो जाएगा x square plus 2 hx plus h square plus में 2 plus में x square plus 2 और बटा में 2 चलिए तो यहाँ sin c minus d by 2 यहाँ cos c minus cos d by 2 cos c plus d by 2 चलिए देखते हैं यह 2 को बाहर भी निकल सकते हैं यह रहने भी दे सकते हैं limit h tends to 0 2 sin यहाँ दखो x square से x square कट गया और यहाँ 2 से 2 कट गया यह दोनों बचा यहाँ पर इन दोनों में कुछ common है क्या h common है तो हो जाएगा 2 x plus h और इन 2 में आपका h और बटा में आपका 2 चीक है अच्छा और इसके बटा में यहाँ h है यहाँ पर दखो cos 2 x square 2 x square plus 2 h x plus h square plus 4 और बटा में आपका 2 समझ गया ना इन सब को जोड लिए जो जोडने वाले थे अब देखिए भाईया इस 2 को इसके divide मिलाते है तो हो जाएगा limit h tends to 0 sin 2 x plus h into h by 2 और इसके बटा में h by 2 यह 2 नीचे आ गया अब दोखो फिर into limit h tends to 0 cos 2 x square plus 2 h x plus h square plus 4 और इसके बटा में यहाँ पर है 2 ठीक है अच्छा देखो यहाँ पर कुछ कमी है तो इसकी कमी है यहाँ पर 2 x plus h की कमी है तो यहाँ से divide की है तो यहाँ पर multiply भी करना होगा इसका 1 हो गया ठीक है इसका 1 हो गया यहाँ पर अच्छा और देखो यहाँ पर चलिए तो यहाँ पूट करेंगे न जी इस tends to 0 यहाँ भी limit लगा सकता हो अलग से ऐसे limit लगा सकता हो लेकिन लगाने क्या ज़रो थे मैं direct है इसका value लिख देता हूँ जीरो पूट करेंगे तो यहाँ पूट करेंगे तो यहाँ पूट करेंगे तो हो जाएगा यहाँ पूट करके कार देंगे तो बच जाएगा आपका टू एक्स कॉस एक्स स्क्वाइर प्लस टू यहाँ आपका एंसर आ गया समझ गया है तो यह ठारा नमबर देखते हैं साइन क्यूब एक्स का डिफ्रेंसियेसर निकाना तो इसको भी मान लेते हैं माना यह अपके टू में साइन क्यूब एक्स चलिए तो f-x के लिए फौर्मूला क्या हो जाएगा लिमिट एच ट्रैंस टू जी रो fx प्लस h मायनस का fx और वता में h चलिए यहाँ पर लगाते हैं limit h tends to 0 क्या हो जागा sin cube x plus h minus में sin cube x value रख दिये और bottom h तो उपर a cube minus b cube का formula नहीं लगा सकते हैं बिल्कुल लगा सकते हैं चलिए लगा देते हैं limit h tends to 0 यहां हो जाएगा आपका sin x plus h minus में sin x sin a minus देखो तो यहां पर क्या किया है a cube minus b cube क्या हो गया है a minus b फिर हो जाएगा a square sin square x plus h plus a b sin x plus h into में sin x और plus में b square sin square x तो यहां formula क्या है a cube minus b cube a minus b a square plus a b plus b square और बटा में आपका यहां पर h है तो यहां देखो इन दोनों में sin c minus sin d का formula ही लगा सकते हैं बिलकुल लगा सकते हैं तो हो जागर limit h tends to 0 यहां पर क्या आ जाएगा तो यहां हो जाएगा आपका 2 sin c minus d by 2 यानि कि x plus h minus x by 2 और cos x plus h plus x by 2 ठीक है और इसके बटा में यहां h देते हैं समझे ना और limit h tends to 0 इसको अलग से लिख देते हैं sin square x plus h plus में sin x plus h into में sin x और plus में sin square x solve करते हैं तो यहां देखो इससे यहां कर देगा यहां डिवाइड में यानि कि हो जाएगा limit h tends to 0 sin h by 2 और यहां जाएगा इसके डिवाइड में तो h by 2 और इसको अलग से लगा दो limit h tends to 0 2x plus cos 2x नहीं cos 2x plus h by 2 इसको ले लिए और फिर यहां पे जो है वो ले लिए limit h tends to 0 sin square x plus h और plus में sin x plus h into sin x और plus में sin square x चलिए भई आप देखते हैं तो इसका तो value 1 हो गया into cos यहां 0 पूट कर देंगा 2x plus 0 by 2 फिर यहां भी 0 पूट कर देंगा sin square क्या हो जाएगा x plus 0 plus sin x plus 0 और into में sin x और plus sin square x ठीक है चलो आगे solve करते हैं तो यहां 2x by 2 2 आ जाएगा यहां जाएगा cos x into में 3 sin square x इसको सीधा करके लिए तो हो जाएगा 3 sin square x into में cos x यहां से हमारा differentiation आ गया देख रहाँ ना बहुत ही interesting आपका exercise है समझ रहाँ ना बहुत ही अच्छे-चे question इसमें दिये हुए है 19 नमबर देखो यहां पर root 10x के लिए तो इसका निकाल मान देते हैं fx बराबर में root 10x तो यह देखते हैं f-x के लिए तो formula हो जाएगा limit h tends to 0 root under formula पहले लिखे दो बाद में देखा जाएगा fx plus h minus में fx और अब रखते हैं limit h tends to 0 root under 10x plus h minus root 10x और बटा में h तो पहले root में है तो अंसका परिमेकरन करेंगे न चलिए देखते हैं limit h tends to 0 root under 10x plus h minus में root under 10x और बटा में आपका h है तो into कर देंगे root under 10x plus h और प्लस में root 10x और भाग में उसी तरह से root under 10x plus h और प्लस में root under 10x ठीक है तो उपर एक बड़ प्लस में एक बड़ माइनस मेहना तो यह स्क्वार माइनस भी स्क्वार लग जाए गा 10x plus h और प्लस में root 10x ठीक है तो यहां पर हो जाएगा आपका 10x plus h बड़ा में cos x plus h माइनस sin x बड़ा में cos x और इसके बड़ा में जो है वो लिखो h root under क्या हो जाएगा 10x plus h प्लस में root 10x चलिए solve करते हैं तो उपर lcm लेना होगा देखते हैं limit h tends to 0 उपर lcm लेंगे cos x plus h into में cos x इसमें इसे भाग करेंगे तो यह कर जाएगा यह जाके उपर into करेगा sin x plus h into में cos x minus इसमें भाग करेंगे यह जाके into करेगा cos x plus h into में sin x और इसके बड़ा में यह है h root under 10 x plus h और plus में plus में tan x चलिए आगे solve करते हैं तो उपर देखो ना यह sin a cos b cos a sin b किसका फर्मुला था sin a minus b करना था limit h tends to 0 हो जागा sin x plus h h minus x और बटा में यह इसके साथ into में आजाएगा cos x plus h into x into में x into h bracket करेंगे रूट अंडर 10 x plus h और फिर plus 10 root under 10 x यहीं ना होगा चलिए यहां x x कट गया यहां h by h अलग कर देते हैं sin h by h और सब में अलग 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 limit लगाते हैं limit h tends to 0 sin h by h इसको अलग कर लिए फिर limit h tends to 0 आपका क्या है यहीं ना है नीचे तो one by सब को एक साथ लिए दोनो क्या दिक्कत है cos x plus h into में cos x और फिर bracket के अंदर root under 10 x plus h और plus में root 10 x हीं ना है अब सीधे values में रख देंगा तो यह तो आपका one हो जाएगा into यहां पे रखोगे तो हो जाएगा आपका one by ज्यान से दखना cos x plus 0 into में cos x और फिर bracket के अंदर root under 10 x plus 0 और plus 10 x root under सब यह देखिए अब यहां पे क्या हो जाएगा तो यहां देखो यहां भी यह cos x cos x तो cos square x और यह दोनों plus का है जूर जाएगा यह भी root 10 x तो into में आ जाएगा into में into में 2 root 10 x यह न होगा आपका चले इसको सजा देते हैं cos को उपर भेज़ दो पहले यहां तो तो हो जाएगा आपका सेक square x बटा में 2 root 10 x यह आपका answer हो जाएगा इस वीडियो को यहीं paint करते हैं प्लीज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और इस रिलेटेज वीडियो दखेने के लिए सीधर डिस्क्रिप्शन में जाएगे मैंने पूरे बुक का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है तो प्लीज वीडियो को लाइक चैर करेंगे और कमेंट करके जरूर बताएंगे कि हमारे चैनल के वीडियो आपको कैसे लगते है थैंक्स पर वाचिंग